नमस्कार दोस्तों, News Hindi TV चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। बरसी पर बोले ओवैसी, नई पीढ़ी को बताइए अयोध्या में चार सौ साल खड़ी थी हमारी मस्जिद। ए I am I am सांसद ओवैसी ने कहा कि इस नाइंसाफ़ी को कभी नहीं भूलना चाहिए। उन्होंने अगले ट्वीट में कहा कि बाईस तेईस दिसंबर उन्नीस सौ उनचालीस की रात को हमारी बाबरी मस्जिद को अपवित्र किया गया और बेचालीस सालों तक अवैध रूप से कब्जे में रखा गया। बाबरी विध्वंस की बरसी पर ओवैसी का ट्वीट, इस नाइंसाफ़ी को कभी मत भूलिए, यहाँ हमारे पूर्वज नमाज पढ़ते थे। बाबरी मस्जिद विध्वंस की बरसी पर A I M S A I M M सांसद असदुद्दीन ओवैसी ने ट्वीट कर अपने समर्थकों से कहा कि वो अपने आने वाली पीढ़ी को याद दिलाइए और उन्हें सिखाएं कि चार सौ साल तक अयोध्या में बाबरी मस्जिद खड़ी थी। हमारे पूर्वज इस मस्जिद में हॉल में इबादत करते थे और इस इसके आंगन में रोज़ा पढ़ तोड़ते थे। जब उनकी मौत हो जाती थी तो आसपास के कब्रिस्तान में उन्हें दफनाया जाता था। बता दें कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद अयोध्या में राम मंदिर निर्माण शुरू होने के बाद ये बाबरी विध्वंस की पहली बरसी है। बारसी विध्वंस से सभी आरोपी भी अदालत से बरी हो चुके हैं। ए I am I am सांसद ओवैसी ने कहा कि इस नाइंसाफ़ी को कभी नहीं भूलना चाहिए। ओवैसी ने कहा कि आज ही के दिन उन्नीस सौ बानवे में पूरी दुनिया के सामने हमारी मस्जिद को ध्वस्त कर दिया गया। इसके लिए जो जिम्मेदार थे उन्हें एक दिन की भी सज़ा नहीं हुई। इस नाइंसाफ़ी को कभी मत भूलिए। बता दें कि अयोध्या में बाबरी मस्जिद विध्वंस की बरसी पर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। जिले में अतिरिक्त पुलिस बल तैनात किए गए हैं और साथ ही किसी समुदाय को कार्यक्रम की इजाज़त नहीं दी गई है। प्रशासन ने सख्त लहजे में चेतावनी देते हुए कहा है कि छह दिसंबर को लेकर अगर किसी ने कोई कार्यक्रम आयोजित किया तो उसके खिलाफ दंडात्मक कार्रवाई की जाएगी।